अब याद करने का बहुत सर्भूल जाते हैं देखो बेली कोज बिल्ली की तरह लड़ती है औरत बेली कोज बिल्ली की तरह मतलब औरतों का पेट में बात नहीं पचता है औरतों की पेट में इसलिए यह वर्ड का नाम है बेली कोज बेली कोज मतलब होता क्या है जग रालू की सिमका उसके पेट में बात नहीं बचा दू तो देखो लगाड मतलब होता है सुष्थ तो देखिए, गाड लगा के बैठा है रूम में, मतलब ज्वादी बहुत सूस्त होता है ना, कोई काम नहीं करता खुद से, बोलता है आरे मुझे ये दे दो, मैं नहीं उठूंगा यहां से, तो आपको याद रखना है लगाड, लगाड मतलब गाड लगा के बैठा है रूम ना कुछ नगता हो उसको बोलते हैं लगाड शुस्त आलसी तो देखी इसके सेमिनी क्या हो बहुत स्लगिस है वेचारा स्लगिस मतलब लेजी है आलसी है पूरा स्लगिस है सोया हूँ रहता है स्लीब में राता है उसको बोलते हैं सलगी स्लेजी मतलब भाया अलसी है मैं ये काम नहीं करूंगा तो उसका मतलब ले जी अव लेंज इसको कैसे करेंगे नाव बहुत है मतलब इधा नहीं डोलेंगा उसको वह बैठ क्रिके से रहा है . नीन डा रहा उसको उसको बोलेंगे Indolence, तो तलगे तग्रे तःल के तरीके से जाता कि बादे है न, देखलो पहले, फिर से, बेली कोच और अरत भू जगराू होती है, बिल्लीओ की तरह लड़ती है, उसको बोलते बेली कोच, इसको बोलते बिल्ली की तरह लड़ना, तो बेली कोच क्वारल सम लगाड लाएक बैठा है बड़ा सुस्त इंसान है तूसी को बोलेंगे स्लगिस लेजी और इंडोलेंस और इंडोलेंस इंडोलेंस शुष्ट याद कर साथ यह तहर लके तरीकी से अगर मेरे चांड पे नहीं होना लाईक सब्सक्राव और सीयर बिल्कुल ठोक दो फिर मिलें एसे पर हैंगे ना जीगर में उतार देंगे इस्टडी टिंसर नलो और जिन्दगी के जंग जरूर जीतेंगे हम